हेलो स्टुडेंट्स वालकम तो यूटीब चैनल उप ज्यांतृत्ति कॉलेज हम यह से शेटींड यह में पेपर फर्स की उनिट थर्ड कर दिया है वो आज कंप्लीट हो जाएगी तो उसमें जो हम टॉपिक कर रहे हैं थर्मो डायनमिट स्केल ऑफ टर्प्रेचर हो तर्मो में थर्मो में थर्मो में को लें धिता है कि और कि अई यह सबलिंड आध करें लैंक थर्मो में przeci तो नुद तर्मो में नुद Cheese तो उसका रिजामबल इसके साथ इडेंटिटी कैसे होगी वह चीज रिखेंगे ठीक है सबसे बाले थर्मोडायक्तिक स्केल में हमने कल क्या देखा था वो देख लेख लेख है यहां पर कोई सोर्स था Height Engine और तो मैंने फूर्फो ज हिट है तो मैंने सको फिटा टुप का था रिडूस्ना इंजल था इंग्तु उसके एक्ववलेंट में मैंने इसी के दोनों के तुलिया एक और इंजन मना दिया था । एक और हीट्प सोर्स यह दोनों सोर्स क्यासे थे और रिवर्सिबल्ट इनजन और उसी के जैसा ही इन दोनों के तुम लिए मतलब दोनों को जोड कर या दूनों के एक और बनाती है जैसे इक विविलेंट सर्किट बनते है वैसे तो उसको मैंने ए ले भिया तो यहां पर क्या करा है क्या है क्यू वाना था दे रहा ता यह सींख करें लेकिन लिए तरी principle के लिए जिसका टाहिए को बैश्य का है इसंध्य के हैं कैसे है और हमें पता है कि सोर्स का टंक्रीचर हमेशा सींख से जाद है तो यहांपर ठीक्षिता 2 , ठीक से protection तो मतलब यह वला इस के लिए सोर्ष का काम करेगा मैंने यहाँ पर टमपरेचर शो करा यहाँ पे सॉर्सर से इसी नी लिखा कि यहां पर इटा-टू से आपको पता चल जाएगा कि वह इसके लिए तो सूर्ष का काम ने लेकिन इस को रिती हो इस ले भी W2 work करा और जो remaining Q3 वो सिंख को दे दिया तो इसके जो equivalent में मैंने circuit बनाया था circuit तो क्या lead engine जो शो करा था वो माल लिया Q1 ने रहे Q1 ले रहे और end में Q3 दे रहा था Q3 दे दिया माल लिया कि W उसने work करा जो कि इसके equivalent में है ठीक है तो वो मैंने W work करती है यह चीज़ आपको कल भी मैंने बताई थी वो आपको समझ आगी होगी कि मैंने किस तरीके से इसको equivalent में दिया तो नीटा क्या है हमारे पास हमें पता है कि 1-Q2 और Q1 होता है और एक और चीज़ हमें पता है कि नीटा क्या होती है 1-T2 वोवेट T1 T2 की जगा हमने temperature क्या लिया थीटा टू और थीटा अब थर्मोडालमिक स्केल की जरूरत क्यों थी क्योंकि जो बाकी के स्केल्स थे उनसे अगर किसी वर्किंग सब्स्टैंस की temperature टोट कर रहे थे तो वो हर एक थर्मोमेटर से क्यानी कि हर इक स्केल से अलग अलग वैल्यू जा रही थी तो इस वार ये प्रॉब्लम को दूर करने के लिए कैल्विन ने अपना एक अलग स्केल दिया था जो कि उस वर्किंग सब्स्टैंस की या वो जो मैटर था उसकी नेचर पर तो यहां से हमने निकाला था हमने क्या कर दिया था इस वारी टर्म को उदर बेश दिया रिसको यू लिया थी फिर वन और में Q2 की वैल्यू निकाली थी जिसको हमने Capital F theta 1 theta 2 लिख दिया था मैं capital F क्यों लिकाता हम क्या term बन रही है यह term बन रही थी जब Q1 में Q2 कर दे तो हमने क्या कर दिया इस वाली term को है तो यह भी temperature का ही तो मैंने इसको capital F theta 1 theta 2 ले यह भी theta 1 theta 2 जो की temperature है उसका function है तो मैंने उसकी form यह इस तरीके से लिख दिया था यह तो था Q1 और Q2 के लिए फि उसके लिए हमने Q1 और Q3 का दिया तो हमारे पास क्या आया था E2 engine E1 engine के लिए तो यह चीज़ आई थी E1 reversible heat engine के लिए F1 जीटा 1 theta 3 similarly Q2 by Q3 देखो Q2 by Q3 के लिका जो source से लिया वो डिवाइड में जो सिंक को दिया तो यहां से source से Q1 ली थी Q3 सिंक को दिया अगर मैं इन दोनों के equivalent जो मैंने एक heat engine माला ही उसके लिए देखो तो source से heat Q1 ली थी और Q3 देथी इसलिए Q1 by Q3 करेंगी तो यह भी similarly इसी तरीके से function हो जाएगा और Q3 sorry Q1 और में Q3 भी क्या ही हो जाएगा F theta 1 and theta 3 का function जैसे हमने कल किया था उसी से ही मैं यह बता रही हूं कि यह इस तरीके के functions आएगे तो देखो फिर हमने कल क्या किया था कि मुझे क्या बताए Q3 जो है F theta 1 theta 3 की मेरे पास value आई है Q1 Q3 अगर मैं इसी Q1 और Q3 पे Q2 का उपर और नीचे multiply कर दो तो मेरे पास से कुछ ऐसा बन जाएगा Q1 Q2 dot Q2 Q3 तो फिर हमने क्या किया था यह वाली जो है यह जो है इसके अंदर यूज करी थी यह आज बताने का Q3 है तो theta 2 theta 3 अब देखो मैंने कर यहां पर एक चीज बोली थी कि आप function को F theta 1 और theta 2 को दो तरीके से ले लिए 5 theta 1 और में 5 theta 2 ले सकते हो अगर आप किसी equation में करते हो तब आप इस तरीके का लोगे कि इसमें क्या लिए 5 theta 1 और में 5 theta 2 dot 5 theta 2 और में 5 theta 1 नहीं 3 तो यह 2 से 2 cancel हो करके F theta 2 की value आजाएगी 5 theta 1 और 5 theta 3 अगर इस equation में लेते हो तो आप यह लिए देना अगर आप इसको इस तरीके से convert करते हो कि F theta 1 theta 2 is equals to F theta 1 theta 3 और में F theta 2 theta 3 तो यह theta 2 को function एक अलग से आरा था अगर आप ऐसा करते हो तब आप F को क्या लोगे तब आप F theta 1 theta 3 को किस तरीके से लोगे 5 theta 1, 5 theta 1 second 3 से और F theta 2 theta 3 को क्या लोगे 5 theta 2, 5 of theta 3 तो जब आप इनका divide लगाओगे इस पाई equation में जैसे divide था तो theta 3 से theta 3 कट करके मेरे पास क्या आगया था? F theta 1 theta 2 की value आई थी जो की क्या लिए 5 theta 1 over 5 theta 2 तो देखो end में हमारे पास function का value थी वो यही आगी थी इसको आप और में लिखते हो ठीक है यहां से अगर आप इस तरीके का कर रहे हो यहां से इस वागे equation को ऐसा भी लिख सकते हो तब आप function को यह मालूगी लेकिन अगर आप इस equation में solve कर रहे हो तो अब आप यह वाली value ले ले लेना function की दोनों में से किसी से भी solve करो कोई problem नहीं आएगी तो देखो यहां से मेरे पास इस value निकल आएगी अगर आप इस तरीके से solve कर रहे हो तो फिर आपको आगे क्या solve करना पड़ेगा एप theta 1, theta 3 की value क्या ही है मेरे पास यह देखो theta 2 से theta 2 cancel हो रहा था 5 of theta 1 over 5 of theta 3 similarly क्या आजाएगा मेरे पास 5 of theta 1 over 5 of theta 2 देखो दोनों के दोनों result क्या है मैंच कर रहे हैं तो आप चाहे तो यह वाला method यूज कर देना और चाहे तो यह वाला method यूज कर देना दोनों में से कोई आप यूज करना कर दोनों से करके दिखा दिया अब आपकी मर्जी है अगर आप यह वाला method करते हो तो यहां पर यह जो वैल्यूस थी वह लिख करके डिरेक्ट इसको इस तरीके से कर देना तो वह दोनों आप पर ही पैंट करते हैं आपको कैसे सॉल करना है रिजर्ट दोनों से सेम आ रहा है और यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर फाइट नमरे दोनों से सॉल को जाएगा को सब्सक्राइब दोनों से सॉल पर करेंगे अगर था एक अगर मेरे पास क्या है और मेरे पास एक वैल्यू पड़ी है जो कि क्या है Q1 और Q2 तो इसका मज़ब क्या होगा ये एक्वेशन क्या हो जाएगी Q1 और Q2 के एक्वल होगी तो इसी चीज़ को convenience के लिए यारी कि easily हमें इतने भी easy हो ऐसा करने के लिए क्या लट कर दिया कि 5 of theta 1 तो टो 1 है and 5 of theta 2 क्या है टो 2 यहां से एक और चीज़ पता चल लिए इस वाई equation से देखो source से जो heat होगी वो जादा ही होगी कैसे जादा होगी देखो कैसे जादा होगी ये है source इससे किसी heat engine ने heat ली ये है sink heat Q1 ले रहा था W work कर रहा था और Q2 heat बच्ची भी वापीस दे रहा था अब Q1 heat से तो उसने W work भी कर रहा और कुछ rest heat जो थी वो sink को दी भी इसका मतलब Q1 क्या है W प्लस Q2 के इक्वल है तो मतलब Q1 Q2 से बढ़ा है तो मैंने वही चीज़ यहां पर इस इक्वेशन से यह चीज़ आपको समझ में आगी होगी कैसे Q1 Q2 से बढ़ा है यहां से तो Q1 का Q2 से बढ़ा होने की कारण क्या हो जाएगा अगर दोने एक्वेशन से एक्वल है तो 5 थीटा 1 भी 5 थीटा 2 से बढ़ा हो जाएगा यारी कि टो 1 भी किससे बढ़ा हो जाएगा टो 2 से और यह टो जो है यह थीटा थीटा जितने भी है वो टम्प्रेचर को शो करने की यह क्यामिन दिए और थीटा की फंक्शन को उसमें टो में कर्वेशन तो वह एक ताप से टम्प्रेचर को शो कर रहे हैं यह तो इसका मतलब क्या है यह जो टो 1 है यह तो किसको शो करेगा सोर्स को और यह किसको शो करेगा सिंक के टम्प्रेचर को सोर्स को सिंक के टम्प्रेचर को शो करेगा तो इसका मतलब क्या हुआ अब जो एक्वेवलन सर्कीट था वो कुछ ऐसा हो दाएगा कि सोर्स से टोवल टम्प्रेचर को बढ़ा है और यह क्या है सिंक के टोटू पर यह देखो यह मैंने कैसे किया है, तो ओल और टोटू क्यों लिख दिया, क्योंकि मैंने जो है वो थीटा की function को इसी term में ले दिया, कि वो थीटा, जो हमने थीटा और थीटा टू temperature लिया था, उसको मैंने convenient के लिए, यान कि हमें लिखने में easy और बार बार function ना लिखना बोड ना लिखने की वो यहां से देखो q1 by q2 था तो इसका मुदब q1 heat clear है, इस वाली equation से भाष बनाने की try करी है, और q2 जो है, वो heat sink को देखी, तो यह वरा ज़्या, चाया, पक्ग्जाम में मत बना कोई जुन दिखी नहीं है, ठीके तो कल हमने यहां तक किया था, अब देखो जो absolute zero temperature की थी वो यहीं से अब थी अब absolute zero temperature की है इसको हिंदी में बोलते है परम शुन्य अताव यह आपको पता ही होगा होता कितना है zero calvin को डिगरी साल्सियस को क्याल्विन में बदलना है तो जो डिगरी का साल्सियस है उसमें 270 जोड़ दे तो वो क्याल्विन की टम आपकी है तो इसका मतलब क्या है कि मेरे पास zero calvin होने के भी डिगरी साल्सियस कितना होना चाहिए तो कितना डिगरी में होना चाहिए तो कितना डिगरी में होना चाहिए दो सो थी अक्तर तो मैंने यहां भी साल्सियस लगा दिया वह भी क्यासा माइनस गया लिकि इतना नेगेटिव में इतनी बड़ी मतलब इतना कम temperature मतलब करना इतना तो क्या वैसे यह बहुत ही क्रिटिवल कंडिशन हो जाएगी जिसमें जीरो क्यामिन टेंप्रेचर को अप्टेइन कर भाएगी तो पहले आपको जीरो क्यामिन की यहां पर अप्रप्शन याज आपकी डैफिनिशन बना और चाहिए कि वह उती है तो आपकी तो क्या जाएगी डैटा के तो अगर इसकी डैफिनेशन यहीं से क्या प्रेचर की अगर तो केस कहते हैं तो 2 की value 0 है ठीक है कि यह 0 है तो उस case में नीटा क्या आ जाएगी 1 आ जाएगी या फिर मैं यहां पर देखो तो यहां से मुझे क्या पता चल रहा है Q2 की value कैसी आजाएगी? 0 आजाएगी, क्योंकि ये आपस में इसके इक्वल है अगर ये पूरी equation equal है, तो Q1, Do1 की equal होगा और Q2, Do2 की equal होगा, ये ही बात होगी तो इसका अगर क्याएगी, ये 0 और इक्वल Q2, 0 है अगर मैं इसको इसमें शो करूँ यहाँ पर मैं सोट सिक्माली के बंदर है, ये Q2 थी Q2 के 0 होने का मतलब क्या होगा? कि Q1 जो है, वो पूरी की पूरी W में convert होगी है या फिर इसका और भी एक मतलब आसकता है कि efficiency 1 है तो इसका मतलब क्या हुआ, एक ऐसा temperature जिस पर efficiency जो है, वो unit हो जाए unit हो जाए या फिर हम इसको क्या बोल सकते हैं, अगर इसको percentage में convert करेंगे तो हम इसको क्या बोल सकते हैं, 100% यानि कि एक ऐसा temperature जिस पर Q2 0 हो जाए, मतलब जितनी भी source से heat engine ये उश्माली है वो पूरी की पूरी work में convert हो जाए, या फिर efficiency जो है 100% हो जाए, तो ऐसा temperature को क्या बोला जाता है, परक शुनियत आप या फिर absolute zero temperature, अब ये possible ही है, अब अगर आपने thermodynamics में second law of thermodynamics वाला topic पड़ा है, जो मैंने करवाला था, तो उसके दो statement थे, किस-किस के, एक तो सा Calvin Planck का, ये दोनों statement में इतनी बार बोल दी कि आपको याद ही होते होते हैं, और दूसरा किसका था, Closius का, तो Calvin Planck ने क्या बो सब्सक्राइब कर दिया है, कि जितनी heat source ने, source से heat engine या कोई भी engine उसने लिया है, पूरी की पूरी heat को work में convert कर दिया, ऐसा possible नहीं है, ये चीज़ Calvin ने बोली थी, उसने क्या बादा, कुछ ना कुछ ऐसा होगा, कि heat जो है, वो zinc को दी जाएगा, यानि कि Q2 की value 0 नी होगी, तब तो उसने possible कर दा, otherwise if possible कर दा, तो ये thermodynamics के second law को क्या कर रहा है, वोईलियेट कर रहा है, उसका against जारा, उसको contra-attempt कर रहा है, उससे भी आप समझ सकते हो कि परंट्रिलियाट आप को obtain करना possible नहीं है, और दूसरी जीज माइनस का 230 degree Celsius temperature, कि इतना temperature भी obtain करना possible नहीं है, ठीक thermodynamic scale of temperature and its identity with perfect gas scale, यानि कि जो thermodynamic temperature लिया है, हमने scale लिया है, उसके किसी ग्यान scale के साथ इतना गदा है, तुल लेना, यानि कि देखना है कि वो अधनितिकल वक्ते हैं, आपने मेंस में प्रूफ करा होगा कि इतना होने के लिए, इतनी होने के लिए क्या तोनों सेम हो, यानि कि देखना है होगा कि क्या theta 1, theta 2 या tau 1, tau 2 जो thermodynamic scale में लिया वो ग्यान scale के लिए का temperature लेना होगी T1 और T2, हम इसी में ले रहे थे, तो इसी को ले लेगे, तो देखें कि क्या वो T1, T2 का कुछ relation आ रहा है, इसके साथ Q1 और Q2 के साथ, तो देखते हैं वो कैसा होगा, तो मैं क्या माल लेती हूँ कि कोई perfect gain scale में जो working substance साथ का temperature मैंने T1 और T2 की form में लेती है, तो मेरे पास efficiency क्या आ जाएगी, 1- T2 और T1 यही efficiency आ जाएगी, और डूसरा मैंने क्या माल लिया, कि अगर thermodynamical scale की बात करूँ, तो मेरे पास efficiency क्या आ रही है, यह आपी है, यह तो किस पे है, thermodynamical scale का मैंने T1 नितिया हूँ, और यह किसका है perfect gain scale के according, इसमें मैंने temperature को T1 और T2 की form में लेती है, source और sink के, और thermodynamic, dynamic scale में हम तो 1 और T2 की form में लेती है, तो इसका मतलब यह दोनों क्या होगी, इक्वल होगी, अगर यह दोनों इक्वल है, तो यहाँ से मैं क्या रिख सकती हूँ, 1- T2 और T1 is equal to 1- T2 और T1, तो इसका मतलब क्या, 1-1 cancel, negative sign भी कट चाहेगा, तो मैं direct click सकती हूँ, यह चीज़, अब देखो, एक चीज़ जो थी, Q1 over Q2 is equals to T1 over T2 जो लिया था, वो यहाँ से भी प्रूम होगी, यह दोनों equal आया है, तो यह दोनों भी equal है, तो देखो, इसका मतलब क्या है, कि अगर मैं temperature को absolute temperature हूँ, यानि क 0 Kelvin हो, तो उस case में T2 की value 0 आती है, अगर T2 0 आता है, T2 over T1 भी क्या आता है, 0, यानि कि T2 भी क्या आता है, 0, तो यह दोनों की identity को proof करना है, कि एक ऐसा temperature, या फिर एक परमशुन या ताप पर, अगर thermodynamic scale में परमशुन या ताप लिया है, यानि कि T2 को 0 लिया है, तो यह पर देखो, इसके लिए आपको एक example से समझना पड़ेगा, और example मैं, चलो यहाँ पर बता देखुए, एक बार इसको मैं as clear करूँ, ठीक है, देखो क्या example, देखो हमने क्या कर दिया, वर्किंग सब्स्टैंस कार्मोट साइकल में, कुछ ऐसा सा कार्मोट साइकल में बना दिया ए, बी, सी और डी, ए, बी, सी, डी ये वर्किंग सब्स्टैंस का इंजन मनाया, पी बी इंडिकेटर डाइग्राप, जिसमें ये प्रैशर और वॉल्यूम को शोग हो देखो है, तो मैंने क्या कर दिया, कि हम क्या ले रहे ते, सोट्स का टेम्परेचर ले रहे ते, टो वन यानि कि सोट्स और सिंक का टेम्परेचर, तो देखो क्या हो, तो मैंने इसके अदर जो वर्किंग सब्स्टैंस लिया था, वो मैंने ले लिया बोटर, तो बोटर के लिए मैंने इसमें जो टोवन है, उसको तो मैंने ले लिया पानी का बोईलिंग, बोईलिंग, पोईलिं अगर यहां पर तो पोटको कि जगा ऑनदेख अगर में तो वन और व्लिक्ट के पीच का दिफरेंस की का गालू को तो क्या है सब्सक्राइब सब्सक्राइब करें तो यह इतना आजाएगा यानि कि दोनों के बीच का डिप्रेंस तो वह हंटर आजाएगा है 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 यह तो कार मंसी क्या जो कार्मी शाइक्ल उसको क्या ऐसे हं दो एसको 20 ऑन्याले को मेर्यश्यदा निकार कि यह इसका उसी अधारी कर्दिया तो इसको क्या है कि आज不用 एक तो तो इसका मत्तल क्या हुआ कि यहां से यहां तक इस पार्ट में जितना काम की है वह एक बटा सो हो जाएगा क्योंकि मैने टोटल जो वाग है वह डबड़ी हूँ उसको मैंने सो बागों में दबात गिया टोटल काम को तो हर का एक पिटा 100 प्लस एक पिटा 100 ऐसे सो बार तक जाता जाएगा तो मुझे टोटल वाग 100 ही मिल जाएगा यही होगा तो इसके लिए मैंने एक हिस्से का वाग दा ले दिया वो ले दिया मैंने 12-2i जो कि क्या है बॉलिंग पॉइंट और फ्रीजिंग पॉइंट वोटर है जो कि है 100 ऐसा करने का रिजन क्या था यह मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए कि मैंने एक जगा पर इन दोनों का डिफ्रेंस पंडर तो इसके कारण यह तो टंपरेचर का डिफ्रेंस भी क्या जाएगा 100 हो जाए वो किसके वला थी 2 बाय टी 1 मैंने इसको लिया 2वाले को आई लिया उर्वन वाले को भी लिया था तो मैं इसका डिफ्रेंस अन्डर्ड दिघरी वाला कर गी जो यहां पर तो मैंने ती 1 बाय में टी 2 पर था तो नेसके लिए तो घो और तो में पर स्ञट रह आई को ज़ि करते हूं दोनों साइड क्या है मुझे क्या पता है टी एस टो आस माइनस टो मरी क्या है 100 है तो मुझे ऐसी टम बनाने के लिए दोनों साइड एक का माइनस कर तो एलसी हम लेने पर मेरे पास क्या बन जाएगा पीवनमाइनस टीटू कोवर में टीटू यहीं मरी न तो इनकर डिफ्रेंस जो है यहां पर प्याप प्ीया थी एस और टी आई जी चेंदे टी नि हम मुझे उसमें लिया था तियेश में आइशmetros present और है यह दोनों का मुझे एक चीज़ पता थी कि T2 जो है वो तो 2 के एक्वल है और T1 के तो 2 के एक्वल है क्योंकि यह एक्वेशन है तो इसका मतलब इन दोनों का डिफ्रेंस हंड्रड है अगर हम कैल्वीन में देखें तो नॉर्मली भी आपके पास आ सकता है कि थर्मोडानिमिक स्केल और ग्यान स्केल है उनकी प्रूफ करो अब इसके अधर लास्टोपिक बचता है वो क्या है थर्ड लोव थर्मोडानिक स्केल आपको मेली तीन चीज़े पता आवे चाहिए पहला तो क्या है अपसीडिट टंपरेचर जो की क्या ही हो मैंने आपको बता दिया दूसरा क्या है इसके अंदर दूसरा है इसमें परफेक्ट क्रिस्टलाइन स्टक्चर परफेक्ट क्रिस्टल क्या अगर आपने को सॉलिट लगारा पड़े है कि विस्ट्री में भी आपने पढ़ा होगा जैसे कि एंदेसीं तो यह क्या एक solid की structure हो तो वह NA-CN कि है perfect crystal है perfect crystal कίας है कि हर कोई NA का atom अपनी जगहा पर है क्लोरीन का atom अपनी जगहा पर है So, हम अपनी एक fixed position पर पढ़ है structure एकदम bound है यह एकदम perfect है तो उसको क्या होते है perfect crystal और तीसरी क्या चीज़ ह्या वह है entropical एंट्रोपी के हैं वो भी आपको पड़ा चड़िया अगर ये तीनों टांस जो हैं सर्मोडान्मिक के थार्ड लो को करने के लिए जुरूरी है तो देखो तीसरा लो क्या करता है कि परम शिनयता पर जीरो कैमिन पर 0 कैमिन यानिकि-293 डिफ्ट्र अगर इतना नगीटिब में तेमपरेचर होगा तो एक्दम से सॉलिड की फोम में होगा फूरा प्रॉपर सॉलिड तो इस तेमपरेचर पर एंट्रोपी जो है वो किसी भी ही सब्स्तमस की जीरो होती है। जीरो ही होगी। आपको पता है कि ग्राइस की एंट्रोपी कैम वह ज्यादा है किसonce और किसे ब है इतना तो यह चीज relations तो मुझे बताने की जो व्jam अरुत की किसले सुलीड से इसका एक पर हैं पर पे इस ऑसे ले लो कि किसी भी सब्सक्राइब के एंट्रोपी क्या होती है लेकिन हमें पता है कि ऐसी चीज पॉसिबल नहीं है एक तो जीरो होने का रिज़न क्या है इसका रिज़न क्या है एक तो यह चीज कि क्यूमन हीट ली क्यूटू पे एफिशेंसी जो है वह 100 परसेंट होगी अगर absolute temperature लेंगे यानि कि Q2 की value 0 होगी जो कि possible लिए और दूसरा इतना कम temperature अप्टेन कराना भी पॉसिबल लिए तो थर्पोडान्विंग का थर्ड लों क्या कहता है कि जीरो के अल्विंग पर किसी भी substance की अट्रोफिशन ने होती है जो कि possible लिए तो यह वाली यूनिट हमारी हो गई है complete तो आज के लिए इतना ही thank you very much